Uh, so good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। सो लेट्स डिस्कस आज के जो टॉपिक्स हैं और काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं UPSC कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए और लाइक ना, सो लेट्स स्टार्ट। तो पहला जो टॉपिक है, the first topic is about long range land attack cruise missile LRCAM। इसमें I will also discuss about cruise and ballistic missile. Carbon emission report है, इंटेलिजेंट बैक्टीरिया है, यूरेनस के ऊपर है, और I M E C, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। I M E C के बारे में कुछ पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे और फिर जो मेंस क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ that will be there. So mains का क्वेश्चन आज देख लो। I M E C successful implementation depends on multiple factor. I M E C का सफल कार्यान्वयन कई कारकों का पर निर्भर करता है। इस पर आपको चर्चा करनी है, दस नंबर पे लिखना, ज़रूर से ज़रूर लिखें और मैं इंक्लूड भी करने लग जाऊँगा। आप सभी को पता है कि कल से I have started कि जो आप आंसर हैं उसको आप लिखो और उसका सर्टन टेक्निक्स और वो सब मैंने यूट्यूब में स्टार्ट किया है। आपको आपके लिए एटलीस्ट ये एक आइडिया लग जाए कि ठीक है ऐसे लिखा जाता है, खास तौर से जो पच्चीस और छब्बीस की तैयारी कर रहे हैं। और आप लोग को उसको यूट्यूब का जो सेशन हो देखना, लास्ट में I will discuss कि बिफोर you like है ना, आप जब आंसर अपलोड स्टार्ट करते हैं AAKLAN प्लस के अंदर तो उससे पहले आपको कुछ ज्ञान हो कि हाँ ठीक है ऐसे मुझे अप्रोच करना है, क्या क्या फैक्टर्स है। तो कल इसका ऊपर सेशन भी हुआ था, मैंने आपसे डिस्कस भी किया था। तो यूट्यूब के अंदर वो वीडियो पड़ा हुआ है, पचास सौ लोग जो भी देखे तो उनको बेनिफिट हो, that that is the goal. तो कोई क्वेरी इस नंबर पर आपको रीच करना है, तो इस Telegram Channel पर भी आप अपने आंसर सेंड कर सकते हैं। अगेन ये अपॉर्चुनिटी आपको बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं AAKLAN से प्लस। पूरे आप देखोगे यूट्यूब या कहीं भी कोर्स आप देखोगे तो ये एक बहुत ही यूनिक कोर्स है, कहीं अवेलेबल नहीं होगा। और इसके अंदर प्रयास है कि आप लोग का आंसर का इवेल्युएशन हो और आपकी लिखने की आदत हो। इसमें वन ईयर की वैलिडिटी आप लिखो, ध्यान दो, लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे बाकी डिटेल। दो सौ प्लस आंसर्स आपके इवेल्युएट होंगे, five one to one sessions होंगे, दस फुल लेंथ टेस्ट होंगे और पाँच ऐसे होंगे। तो ये सारी चीज़ें आपकी इवेल्युएशन होंगी। एक साल की वैलिडिटी अगर आप लेते हो, बाकी थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ में भी ऑप्शन है, आप ये देख सकते हो। अल्टीमेट है, इसको मिस नहीं करना है, फिर I am saying. And कोशिश करें ज्वाइन करने का, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और अभी फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है और इसका बेनिफिट आपको उठाना ज़रूर से उठाना चाहिए क्योंकि आपके ही रिक्वेस्ट पर इस कोर्स को लॉन्च किया गया, बहुत मेहनत का काम है। और फिर मैंने कहा कि जो ऐसे है इसका बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें चल रही हैं, जो अलग से मैंने लॉन्च किया था, बहुत सारे लोग अपने रेगुलर ऐसे भी लिख रहे हैं। तो यहाँ पे कोई क्वेरी है तो ये नंबर है, आ, मतलब नंबर आपका है, तो इस पर आप मैसेज कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए Saurabh Pandey U P S C dot com में जाके ऑल कोर्सेज पे आपको क्लिक करना, वहाँ पे कोर्स आपको दिख जाएंगे, या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर Saurabh Pandey C S C app से आप डाउनलोड कर सकते हैं। शुरू करते हैं। D R D O carries out test for long range cruise missile. यहाँ लॉन्ग रेंज क्रूज मिसाइल की बात की गई है। तो पहली चीज़ आपको ये अंतर समझना है, what is the basic difference between cruise missile and ballistic missile. देखो जब बैलिस्टिक मिसाइल होता है it follows a parabolic path.
मतलब अगर आप यहाँ से लॉन्च करते हो तो ये इस टाइप से ज़्यादा पैराबॉलिक पाथ जो है फॉलो करता है। तो ये बेसिकली इनिशियली पावर्ड होता है बाय रॉकेट के माध्यम से भी, ये बैलिस्टिक ट्रेजेक्ट्री फॉलो करता है। हाइपरसोनिक स्पीड आपकी आ सकती है more than the speed of sound, ये भी है। फिर उसके बाद डिपेंडिंग अपॉन इसका रेंज, उस बेसिस पे इसको क्लासीफाई किया जाता है। तो जैसे इंटरकॉन्टिनेंटल जो मिले, अगर बैलिस्टिक मिसाइल की बात करें तो मोर देन 5000 किलोमीटर अगर रेंज है तो उसे हम inter inter continental ballistic missile का दर्जा जो है देते हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना। क्रूज मिसाइल जहाँ देखा जाए, जैसे इससे पहले जो एग्जांपल है जैसे BrahMos is a cruise missile, इसमें देखो जेट इंजन्स का इस्तेमाल होता है। बैलिस्टिक मिसाइल में रॉकेट्स का इस्तेमाल, इसमें जेट इंजन्स होते हैं। एंड ये कई बार एटमॉस्फेयर में विद इन ये रह सकता है during the flight. Subsonic supersonic इसकी स्पीड या हाइपरसोनिक हो सकती है। ये सेल्फ गाइडेड होता है। और यहाँ पे क्या है कि ये जो बैलिस्टिक मिसाइल इसमें रॉकेट की ज़रूरत होती है, मतलब बूस्ट ग्लाइड व्हीकल के रूप में इसे कंसिडर किया जाता है। और इसका क्लासिफिकेशन जो है ये स्पीड के अकॉर्डिंग होता है बैलिस्टिक का। और ये जो जो आपका क्रूज़ मिसाइल है वो भी स्पीड के अकॉर्डिंग उसका क्लासिफिकेशन होता है। तो ये थोड़ा सा अंतर आपको पता होना चाहिए, यूपीएससी ने ऑलरेडी इस पर पूछ रखा है। अब अगर देखते हैं लॉन्ग रेंज जो लैंड अटैक क्रूज मिसाइल है, if you talk about this particular missile, तो डीआरडीओ के द्वारा ये अभी इसका जो फर्स्ट फ्लाइट टेस्ट जो इसका कंडक्ट किया गया था, इसका रेंज लगभग 1000 किलोमीटर है और टेस्ट कंडक्ट किया गया था आपका इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज जो चांदीपुर में लोकेटेड है, कोस्ट ऑफ उड़ीसा में। एंड ये क्या है, जो निर्भय मिसाइल था इसका नया वेरिएंट है जिसका L R C L A C M बोला गया है। And it's a cruise missile, ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। फिर ये जो मिसाइल है डेवलप किसके द्वारा, एरोनॉटिकल डेवलपमेंट स्टैब्लिशमेंट जो कि बेंगलुरु में लोकेटेड है उसके द्वारा इसको डेवलप किया गया था। ये it will provide Indian arm forces with long range stand off capability, जैसे यूएस का टोमाहॉक क्रूज मिसाइल है उस तरीके की है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, it is equivalent and similar to the US Tomahawk जो क्रूज मिसाइल है उसके बराबर ही आपका है। तो क्या क्या फैक्ट्स इसमें ध्यान रखना है, इसका रेंज आपको याद रखना है। तो first part is that you should remember the range, range का ज्ञान आपको होना चाहिए, रेंज कितना है, इंटीग्रेटेड कहाँ से लॉन्च हुई ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, निर्भय का नया वेरिएंट है ये भी ध्यान में रखना है, किसने डेवलप किया याद रखना है, और किसके सिमिलर है वो ये आपको याद रखना है। और ये बाकी क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल का अंतर क्या है वो मैंने हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, बीच में एक रिपोर्ट आई, मैंने स्क्रीनशॉट नहीं डाल पाया। कार्बन एमिशन रिपोर्ट आई आपकी आई है, तो इस पर देखो फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जो हमें पता होना चाहिए, ठीक है। जो फैक्ट्स है तो वो फैक्ट्स का ज्ञान थोड़ा सा हमें होना चाहिए। तो पहला तो देखो अभी जैसे बाकू में अजरबैजान के अंदर जो कॉप ट्वेंटी नाइन मीटिंग हुई है उस पर पूरा डिटेल रिपोर्ट आई। अभी थोड़ी थोड़ी न्यूज़ आई है तो मैं न्यूज़ को कवर कर रहा, बिकॉज पूरा एक डिटेल रिपोर्ट आएगी फिर डिस्कस करेंगे, क्योंकि पहले हमने कई चीज़ें डिस्कस कर रखी है, जैसे कल हमने जो टर्म्स है उसके बारे में डिस्कस किया था। तो डिटेल रिपोर्ट आएगी, detail report in the sense या तो इस संडे को आ जाएगी या एडिटोरियल्स में आती रहेगी, तो वी विल डिस्कस, तब हम डिस्कस करेंगे, दैट विल हेल्प अस। तो यहाँ पे देखो ग्लोबल एमिशन राइज देखने को मिल रहा है लगभग 0.8% 2024 के अंदर। प्रीवियस राइज 2023 में 1.2% का राइज था।
कंट्रीब्यूशन में देखो टॉप में कौन है, चाइना है, फिर उसके बाद यूएस है, फिर भारत है, फिर यूरोपियन यूनियन है, वो लगभग 27.7% रीजन है, मतलब इतना पूरा कंट्रीब्यूशन आपका है। तो काफ़ी अधिक एमिशन है, तो इसको कैसे करें, तो इन्हीं को कंट्रीब्यूट आपका करना पड़ेगा। ग्लोबल एवरेज देखा जाए तो one point three, one point three tons जो carbon dioxide per person per year देखने को मिल रहा है। ब्रेकडाउन देखा जाए तो यूएस का कंट्रीब्यूशन जो है 3.9 टन है, चाइना का 2.3 है, भारत का 0.6 है और 1.5 टन है। एमिशंस पर कैपिटा, मतलब एक इंडिविजुअल की बात अगर किया जाए, मतलब per capita population divided by individuals. फिर फ्यूचर प्रोडक्शन ये है कि ये इंक्रीज हो सकता है अप टू 4.6%। एक्सपेक्टेड इंक्रीज जो है 0.2% है चाइना के एमिशन की बात किया जाए। एनुअल जो एस्टिमेट है वो भी लगभग आप कह सकते हो four twenty two point five P P M parts per million तक इतना रीच कर सकता है। और पेरिस एग्रीमेंट का जो गोल है आ, उसमें ये कहा गया है कि लगभग टेम्परेचर को बिलो 2.5, लगभग 1.5 से 2.5 2 डिग्री सेल्सियस, सेल्सियस तक मेंटेन करना, इसकी बहुत ज़रूरत है। अदरवाइज़ क्या होगा कि बहुत सारे क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो इम्पैक्ट है वो देखने को मिलेंगे। ये चीज़ आपकी हाईलाइट की गई है। तो यहाँ पे क्या है कि जो लगातार ये टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, इससे लगातार क्या है कि क्लाइमेट चेंज की जो आप कह सकते हैं वो देखने को मिल रहा है। क्योंकि देखो अर्थ अगर गर्म पड़ेगी, अगर पृथ्वी गर्म पड़ेगी तो जो पानी है वो भी गर्म होगा और उससे बहुत सारे जो एटमॉस्फेरिक फेनोमेना है वो भी देखने को मिलेंगे। चाहे वो कई टॉर्नेडोज़ का फॉर्मेशन हो, ला नीना एल नीनो जैसे इवेंट्स हों, चाहे वो साइक्लोन्स का फॉर्मेशन हो, बे, बे, बे ऑफ बंगाल में साइक्लोन के फॉर्मेशन की फ्रिक्वेंसी या इंटेंसिटी, अरेबियन सी में साइक्लोन फॉर्मेशन की फ्रिक्वेंसी या इंटेंसिटी, ये सब कुछ जो है जुड़ा हुआ है कि क्योंकि अर्थ जो है वो गर्म हो रही है। तो और गर्म होने का मतलब है ग्रीन हाउस गैस है जो कि हीट को ज़्यादा ट्रैप करते हैं और इस वजह से सब प्रॉब्लम्स जो हैं वो देखने को मिल रही। ठीक है, तो ये पॉइंट्स याद रखना। बाकी देखो दुनिया भर की बहुत मोटी रिपोर्ट है, उतना तो याद रहेगा नहीं, बट ये फैक्ट्स थोड़े से याद रहेंगे, that is more than sufficient. ठीक है, let's move to the next part. और यहाँ पे एक टर्म है that is the case of intelligent bacteria. यहाँ पे एक जो चीज़ हाईलाइट की गई है that is the concept called as intelligent bacteria. तो जो इंटेलिजेंट बैक्टीरिया है उसके बारे में ये चीज़ें मेंशन है। तो इंटेलिजेंट बैक्टीरिया क्या है, अब यहाँ पे कई जो साइंटिस्ट उनका कहना है कि what do what do mean by intelligent, like you have to redefine the concept of a intelligent, कि किस चीज़ को आप इंटेलिजेंस कंसीडर करते हो। तो यहाँ पे कहा गया कि जो इंटेलिजेंट बैक्टीरिया बनाया किसके द्वारा गया है, इंटेलिजेंट बैक्टीरिया जिसका Saha institute of nuclear physics Kolkata के द्वारा। इसमें क्या है कि जो इंटेलिजेंस को समझना, ठीक है, single celled versus multi cellular organism. Single celled bacteria, कई बैक्टीरिया सिंगल सेल्ड है, एक सेल के हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म जैसे हम मल्टी सेलुलर है या बड़े जो ऑर्गेनिज्म है दैट जिनमें मोर देन वन सेल्स हैं तो वो मल्टी सेलुलर आपका है। तो यहाँ पे कहा गया कि आ, आ, यहाँ पे कहा गया कि बैक्टीरिया को डेवलप करना जो कि मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करे, जैसे प्राइम नंबर डिटेक्शन या वो वोवेल्स जो होते हैं ए आई ओ यू यू, तो ये इनको आइडेंटिफाई करना, तो इस तरीके से है, मतलब ऐसे बैक्टीरिया जिनके माध्यम से ये चीज़ सॉल्व की जा सके, तो उस डायरेक्शन में काम आपका हो रहा है। तो डेवलपिंग बैक्टीरिया जो कि मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है, आ, उसकी बात की गई। अब यहाँ पे कहा गया जेनेटिक इंजीनियरिंग टेक्निक्स की बात की गई, तो यहाँ पे जेनेटिक सर्किट्स हैं डेवलप किए जाएंगे, मतलब जेनेटिक सर्किट मतलब जेनेटिक लेवल पे बैक्टीरिया में कुछ चेंजेस किए जाएंगे, और मतलब ये नहीं कि बैक्टीरिया बोल के कुछ रिफ्लेक्ट करेगा, डिपेंडिंग ऑन सर्टन मेटाबॉलिक और केमिकल इंडिकेटर के बेसिस पे डिसाइड किया जाएगा कि हाँ जो बैक्टीरिया है वो किस तरीके से चीज़ें बता रहा है। तो यहाँ पे कई सारे ऐसे इंजीनियर्ड सर्किट्स जो हैं बैक्टीरियल बनाए जाएंगे और उस बेसिस पे बैक्टीरियल कंप्यूटर जो है वो आपका बनाया जाएगा बेस्ड ऑन सर्टेन जो एनाटॉमी है बैक्टीरिया की उस बेसिस, मतलब जो स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट है बैक्टीरिया को उसका यूज़ करके बैक्टीरियल कंप्यूटर बनाया जाएगा। जैसे इसमें एक टर्म यूज्ड है बैक्टो न्यूरॉन्स, जैसे हमारे ब्रेन के अंदर न्यूरॉन्स प्रेजेंट होते हैं और वही न्यूरॉन्स कंबाइन होके और फिर हमारा ब्रेन वर्क करता है, अलग अलग न्यूरॉन्स कंबाइन होके वो आपका हमारा जो ब्रेन है वो काम करता है, इसी तरीके काम करता है। इसी तरीके से जो बैक्टो बैक्टो न्यूरॉन्स रहेंगे, ये जो बैक्टीरिया है इंजीनियर्ड बैक्टीरिया, ये न्यूरॉन्स के रूप में काम करेंगे आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क में। आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क मतलब it will behave like our our brain, जो हमारा ब्रेन है उसके न्यूरॉन की तरह काम करेंगे। जैसे जो भी ए आई बेस्ड सिस्टम डेवलप करेगा they will act more like a human being. इसके लिए इंसान की तरह न्यूरल नेटवर्क डेवलप करना जरूरी है। जैसे हमारे ब्रेन में अलग अलग न्यूरॉन्स जुड़ के और न्यूरॉन नेटवर्क बनाते हैं, ऐसे ही कुछ artificial AI based neural network बनाया जाए और उस न्यूरॉन को बनाने के लिए बैक्टीरिया का इस्तेमाल, मतलब उसमें सर्टेन चेंजेस करके और उस बैक्टीरिया का इस्तेमाल किया जाए और उसे हम बैक्टो न्यूरॉन्स बोलते हैं। तो बहुत सारे जो आप कह सकते हैं कि टास्क को किया जा सकता है न्यूरॉन्स के माध्यम से। रिसर्च अभी पब्लिश भी हुई है, ये पॉइंट भी आपका हाईलाइट किया गया है है और कई सारे एक्सपर्ट ओपिनियन इस पर रखे गए हैं कि मैथमेटिकल टास्क टास्क को करने के लिए इन बैक्टीरिया का जो इस्तेमाल है वो आपका किया जा सकता है। फ्यूचर में जो मेडिसिन इंडस्ट्री उसमें यूज़ होगा, मेडिकल साइंस में होगा, जो बायो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स है, मतलब जैसे बायो मैन्युफैक्चरिंग जैसे वैक्सीन और ऐसी चीज़ें होती है तो बायो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर आता है, तो उसके अंदर इसका इस्तेमाल आपका किया जा सकता है। फिर आपका कहा गया ट्रांसक्रिप्शनल जेनेटिक सर्किट्स जो है इसको इंट्रोड्यूस करना ई कोलाई बैक्टीरिया में। और ट्रा, ट्रांसक्रिप्शन का मतलब डीएनए से आरएनए जो बनता है उसे हम ट्रांसक्रिप्शन शब्द यूज़ करते हैं, तो उस टाइप का कुछ आप कनेक्शन स्टैब्लिश करते हो जिससे ईजिली डीएनए से आरएनए कन्वर्ट हो सके ई कोलाई बैक्टीरिया का यूज़ करके। फिर उसके बाद ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स हैं, सिंथेटिक प्रमोटर्स हैं, सर्किट बिल्डिंग के लिए इस्तेमाल करना। मतलब देखो ये इतना डिटेल में नहीं जाना कि कैसे वो बनेगा, लेकिन बस आपको ये ध्यान में इतना ध्यान में रखना है कि बैक्टो न्यूरॉन्स रिसेंटली न्यूज़ में था क्या है, और इसके माध्यम से कुछ जेनेटिक सर्किट्स टाइप बनाया जाएगा और उसके बेसिस पर जो है चीज़ें डेवलप आपकी की जाएंगी। ठीक है, लाइक फॉर एग्जांपल बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं उसको डेवलप आपका किया जाएगा, खासतौर से जो इवन बैक्टीरियल कंप्यूटर्स जो है वो डेवलप किए जाएंगे और कई जो मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स और चीज़ें हैं उनको सॉल्व करने के लिए उसका इस्तेमाल जो है वो किया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं आईएमईसी के ऊपर ये टॉपिक है, scientist uncover a mix up about Uranus.
तो ये थोड़ा सा साइंस टेक का एक टॉपिक आपका बन जाता है। तो यूरेनस एंड वॉयेजर है, ये एक स्पेस मिशन था। तो यहाँ पे क्या है कि पहली चीज़ तो यूरेनस जो है वो डिस्कवर किया गया था विलियम हर्शल के द्वारा 1971 में। अब उन्होंने डिस्कवर किया था, इसका मतलब तब तक ऐसा नहीं था कि यूरेनस गुमनाम था, यूरेनस वहीं था, बट डिस्कवर हमने 1781 के अंदर किया था। थर्ड लार्जेस्ट प्लैनेट है ये, और लगभग इस पर कई सारे ऐसे इवेंट्स हैं जो हमारे अंदर अभी थोड़ा सा क्यूरियोसिटी है कि किस टाइप से चीज़ें हो रही हैं। वॉयेजर जो मिशन था उसे फ्लाई बाय, मतलब इसके पास से ये फ्लाई किया था, एंड इसके बाद यूरेनस के बारे में जो नॉलेज है वो इसी मिशन के माध्यम से हमें मिले था। अब इसने अनयूजुअल सोलर विंड्स जो है काउंटर की थी, जब पास से उड़ा था तो अनयूजुअल सोलर विंड्स जो है इसने काउंटर की थी। सोलर विंड्स मैंने आपको बताया है कि जैसे आप इमेजिन करो कि अगर एक गीला कपड़ा है, मान लो टॉवेल गीली है और उसको आप झटको तो कैसे होते हैं पार्टिकल्स खूब सारे, अगर कोई सामने खड़ा तो उसके फेस में काफ़ी सारे पानी की बूंदें गिरेंगी। ऐसे ही जो सूरज होता है, सूरज से क्या है बहुत सारे ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो चार्ज आयंस और पार्टिकल्स होते हैं वो रिलीज़ होते हैं, एक्सप्लोड होकर रिलीज़ होते हैं, और वो उन्हें हम सोलर फ्लेयर, सोलर विंड्स जो हैं वो शब्द उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, जो कि अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से इंटरेक्ट होके और फिर ऑरोरास का गठन जो है वो होता है। अरोरास जो है हमारी जो मैग्नेटिक, जैसे इस साल के मेंस में पूछा था, मैंने कई बार पढ़ा रखा है आपको, अरोरास जो है वो उसका फॉर्मेशन आपका होता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि जब ये जा रहा था वॉयेजर टू मिशन जब जा रहा था तो उसने उसे ये जो अनयूजुअल सोलर विंड्स जो है फेस करने पड़े। फिर इसमें कहा गया कि मैग्नेटोस्फीयर यहाँ पे observe to be only twenty percent of its usual volume during the fly by. तो ये मैग्नेटोस्फीयर जो है ऑब्जर्व किया गया और ये है। फिर सोलर विंड इफेक्ट एनकाउंटर की गई, मैक्सिमम इंटेंसिटी, इस पर कई सारी ऑब्जर्वेशंस मिसलीडिंग भी थी। Low plasma concentration was puzzling as it is typically present in other planetary magnetosphere. जो मतलब आप ये मानो कि जो चार्ज्ड आयन टाइप एनवायरनमेंट है वो भी आ, वो भी आ, जिस टाइप से ऑब्जर्व किया गया था इस मिशन के द्वारा वो भी कंपेरेटिवली कम था। तो देखो कहने का क्या मतलब है कि एक मैग्नेटोस्फीयर है, मैग्नेटोस्फीयर जो है ऑब्जर्व किया गया, ऑब्जर्व करने के बाद जो सोलर विंड से उससे इंटरेक्शन देखने को मिला, उसके बाद ये जो इंटरेक्शन है जो भी है सोलर विंड का इफेक्ट उसको एनकाउंटर जो है वो आपका किया गया, ये चीज़ जो है की गई है। तो यूरेनस का जो मैग्नेटोस्फीयर है it may be more similar to Jupiter. जैसे यूरेनस का जो है मैग्नेटोस्फीयर, मैग्नेटोस्फीयर जैसे हमारे अर्थ में भी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो मैग्नेटोस्फीयर बनाता है, तो यहाँ पे यूरेनस का मैग्नेटोस्फीयर भी है वो जुपिटर और सैटर्न की तरह है। और नई जो अंडरस्टैंडिंग है प्लाज्मा और मैग्नेटिक फील्ड के लेके वो भी इंक्रीज हुई है यूरेनस को लेके, यूरेनस के, के कंटेक्स्ट में जो चार्ज पार्टिकल्स और मैग्नेटिक फील्ड अराउंड यूरेनस आपका प्रेजेंट है। तो यहाँ पे हो सकता है कि सब सरफेस मोशन ओशियंस जो हैं वो प्रेजेंट हो सकते हैं उसके मून्स में, टिटानिया एंड ओबरॉन के अंदर कुछ सब सरफेस ओशियन जो है ये प्रेजेंट हो सकते हैं। अब अब जो ओशियन है वो लिक्विड फॉर्म में क्या फॉर्म में, वो आपकी स्टडी की बात है। तो यहाँ पे जो भी पास्ट में ऑब्जर्वेशन हुआ है उसमें कहा गया कि देखो जो आपने ऑब्जर्व किया था कि प्लाज्मा लेवल कैसा है, मैग्नेटिक फील्ड कैसा है, उसके कंटेक्स्ट में जो आपने ऑब्जर्वेशन किया था उसमें अब नए नए जो एक कह सकते हैं डायनेमिक जो है देखने को मिल रहा है, तो उसको चेंज करना अपना ऑब्जर्वेशन और डेटा जो पहले का है उस बेसिस पे पहले का जो ऑब्जर्वेशन है उस बेसिस पे सर्टेन चेंजेस की, की ज़रूरत आपकी पड़ती है। तो यहाँ पे the possibility of life on Uranus moon की बात किया जाए तो जो पॉसिबिलिटी ऑफ लाइफ यूरेनस का जो मून है, ठीक है, तो explore the possibility of life on Uranus, Uranus का जो मून है, ठीक है, तो मतलब क्या लाइफ का जो पॉसिबिलिटी है ऑन यूरेनस मून, तो ये एक चीज़ जो है वो आपकी हाईलाइट की गई है, पॉसिबिलिटी ऑफ लाइफ क्या यूरेनस का जो मून है उसमें। तो आ, कहने का मतलब कि लगातार रिसर्च चल भी रही है कि क्या लाइफ की लाइफ का पॉसिबिलिटी ऐसा नहीं वो इंसान प्रेजेंट हो, इन द सेंस सर्टेन चीज़ें जो प्रेजेंट है उसको ऑब्जर्व करना जो कि लाइफ को सपोर्ट कर सकता है, ठीक है, ये चीज़ आपको हाईलाइट की गई है। Mixed report on card of IMEC की बात की गई है, तो यहाँ पे देखते हैं तो पहला ये आईआर का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे देखो पूरा समझना, यहाँ से ये कॉरिडोर जो है वो आपका डेवलप किया है। कमेंट सेक्शन में बताओ कि ये कौन सी समिट में इस कॉरिडोर की बात की गई थी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर से आप लोग हाईलाइट करना कि कौन सा समिट हुई थी जिसमें इस कॉरिडोर को सामने भारत ने रखा, मतलब इसको सामने रखा गया था, ठीक है, तो बताना आप लोग जरूर से। ये रूट आप जरूर से याद रख लेना, जैसे अब मुंबई, दुबई, अल गेवा, हरात, रियाद, अल हदीता, हैफा, पेरेशियस और फिर ये कनेक्टिविटी। तो अब देखो यहाँ पे ये देखो ये आपका रेड सी है, यहाँ पे गल्फ ऑफ एडन है, ठीक है, ये आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आप देखो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज है, ये गल्फ ऑफ क्या है ये, ये I think gulf of Oman है। यहाँ पे आपका ग्वादर पोर्ट, ये ग्वादर पोर्ट है, ठीक है, ग्वादर पोर्ट है जो ऐसे कनेक्टिविटी बना रहा है। अब देखो लड़ाई इसी चीज़ की है कि इस कॉरिडोर को बनाया जाए। अभी यहाँ पे ईरान जो है, ईरान के माध्यम से रशिया और चाइना इस कॉरिडोर को डिसरप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे यमन में हौतीस के द्वारा या यहाँ पे युद्ध करा के, यहाँ पे हमास के द्वारा युद्ध करा के कि कॉरिडोर जो है सक्सेसफुल ना हो, क्योंकि अगर एक बार कॉरिडोर सक्सेसफुल होगा तो चाइना का बहुत बड़ा जो one belt one road initiative है वो सक्सेसफुल नहीं होगा, ये है। तो इसलिए ईरान इसराइल टेंशन बना हो, यहाँ पे मिसट्रस्ट डेवलप हो, किसी न किसी तरीके से कॉरिडोर आपका सक्सेसफुल ना हो, इस इस डायरेक्शन में कार्य जो है वो किया जा रहा है। तो यहाँ पे हमें देखना क्या है कि यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हाईलाइट किए गए हैं। तो यहाँ पे की स्टेक होल्डर्स कौन है इस कॉरिडोर के, सऊदी अरेबिया एक तरफ है, जॉर्डन भी है, लेकिन अभी जो भी स्टेप्स लेने चाहिए वो अभी नहीं हो रहा है क्योंकि कन्फ्लिक्ट की वजह से है। फिर अरब और इसराइल जो रिलेशन है वो भी सही हो, वो भी ज़रूरी है, क्योंकि अटैक कराया गया, अटैक के बाद जो आपका जो भी युद्ध चल रहा है हमास और इसराइल के बीच में, उस वजह से ये जो कॉरिडोर है उसकी इम्प्लीमेंटेशन में टेंशन स्टार्ट हो गया है। इम्प्लीमेंटेशन इतने अच्छे तरीके से नहीं हो रहा, तो इम्प्लीमेंटेशन बेसिकली आपका स्लो भी है। तो जो नदर्न पार्ट है कॉरिडोर का, प्राइमरीली जो वेस्ट एशिया के अंदर है वो धीरे धीरे ही स्लो, मतलब धीरे धीरे जो है वो आगे बढ़ेगा, मतलब बिकॉज ऑफ द कन्फ्लिक्ट. और ये जो पूरा सारा कुछ चल रहा है ना, मतलब जितना भी अब आप देखो, देख सकते हो कि जो हौतीज़ हैं, अटैक, हौतीज़ या हौतीज़ जो भी, तो इनके द्वारा अटैक होना या फिर हमस इजराइल का जो चल रहा है, हमस ने जो अटैक किया, ये सब चीज़ें जो चल रही हैं बहुत सारे आस्पेक्ट में जो कन्फ्लिक्ट वेस्ट एशिया के अंदर है, उसका एक बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव ये है कि कहीं ना कहीं ये जो कॉरिडोर है ये सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट ना हो। और दूसरी चीज़ ये भी है कि यहाँ पे जो एक रिप्रेजेंटेटिव या प्रॉक्सी या जो भी आप कह सकते हो रशिया और चाइना का है वेस्ट एशिया के अंदर, वो ईरान है। अब अगर सपोज़ करो टेंशन लगातार बढ़ती जाएगी और ईरान को लगेगा कि यार कन्फ्लिक्ट बहुत जो है ज़्यादा हो रहा है, तो ऐसी स्थिति के अंदर जो ईरान है उसको रशिया या फिर चाइना इसको न्यूक्लियर पावर सप्लाई कर सकते हैं, कर सकते हैं कि क्योंकि अगर ये पावरफुल रहेगा तो अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सकता है और ईरान के माध्यम से अपना इंटरेस्ट जो है रशिया चाइना प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें किसी न किसी तरीके से ये जो कॉरिडोर है इसको डिसरप्ट जो है वो करना है। और अगर मदद नहीं करेंगे तो ईरान फ्लेक्सिबल होकर अपने स्टैंड को चेंज कर सकता है। तो जो भी कन्फ्लिक्ट वेस्ट एशिया के अंदर होगा वो इस कॉरिडोर को ज़रूर से ज़रूर अफेक्ट करेगा और नदर्न पार्ट इसलिए इस कॉरिडोर का डेवलप आपका नहीं हो रहा है। ट्रेड यूएई और इंडिया के बीच में आपका इंक्रीज भी हुआ है, ट्रेड में डाइवर्सिफिकेशन भी देखने को मिला है। इन्होंने वर्चुअल ट्रेड और कॉरिडोर भी लेकर आए, इंडिया यूएई लॉन्च लॉन्च किया था उन्होंने वर्चुअल ट्रेड कॉरिडोर, जिससे कि जो ट्रेड प्रोसेस हो सही तरीके से हो, लॉजिस्टिक कॉस्ट रिड्यूस किया जाए और बिजनेस सही तरीके से हो। फिर जो वर्चुअल ट्रेड कॉरिडोर है ये आपका इंडिया आईएमईसी का ही हिस्सा है, India Middle East Europe economic corridor का भी हिस्सा है। इसका एम क्या है? और ट्रेड फैसिलिटेशन, ट्रेड को एक तरीके से एक सहायता प्रोवाइड करना और दूसरे देशों के लिए एक मॉडल का काम करना। ईस्टर्न कॉरिडोर जो कमिटमेंट की बात करें तो जो आईएमईसी का ईस्टर्न लेग है, आईएमईसी का जो ईस्टर्न पार्ट है थोड़ा वो आपका प्रोग्रेस कंपैरेटिवली बेटर देखने को मिल रहा है। वेस्टर्न पार्ट में कन्फ्लिक्ट की वजह से चीज़ें नहीं हो रही है। जैसे ईस्टर्न पार्ट आप देखोगे तो ये जैसे ये अगर if you see तो ये आपका ईस्टर्न पार्ट हो गया और ये आपका वेस्टर्न पार्ट हो गया। तो वेस्टर्न पार्ट में तो कन्फ्लिक्ट की वजह से चीज़ें नहीं इतनी बढ़िया हो रही हैं, ईस्टर्न पार्ट में थोड़ा प्रोग्रेस जो है वो देखने को मिल रहा है। वर्चुअल ट्रेड कॉरिडोर जो लॉन्च किया गया इंडिया और यूएई के द्वारा, उसमें वो भी इसी कॉरिडोर का हिस्सा है और वो चीज़ें थोड़ा सा इंप्लीमेंट भी जो है हो रही हैं। तो यहाँ पे क्या है, बहुत सारे एरिया में इनको डेवलप होना, जैसे क्लीन एनर्जी एक्सपोर्ट में टेली कम्युनिकेशन लिंक डेवलप करना है, वो सी समुद्र के नीचे से लाइन्स जो है वो बिछानी है, कैपेसिटी बिल्डिंग पे फोकस करना है, ये कनेक्टिविटी कैपेबिलिटी जो है वो बढ़ानी है, ये सब चीज़ें जो है इस, इस इसमें देखने को मिलेगा। तो ये सब पॉइंट्स जो है आपको ध्यान में रखना है कि क्या क्या चैलेंजेस है। अब भारत क्या कर सकता है, भारत को जैसे पोर्ट डेवलपमेंट पे फोकस करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि पोर्ट का विकास हो, पोर्ट का एक तरीके से कनेक्टिविटी इंटरनली भी बनी रहे। ये है जो लॉजिस्टिक्स होते हैं उसमें इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। डिजिटल फुटप्रिंट है वहाँ पे भी है, जो डिजिटल लैंडस्केप है, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इम्प्रूव करना ज़रूरी है, ख़ास तौर से ना एफिशिएंटली वो भी करना ज़रूरी है। ग्लोबल जो वैल्यू चेन है ये भी एक तरीके से उसमें भी भारत अपनी कनेक्टिविटी स्टैब्लिश करना चाहेगा। तो यहाँ पे जैसे मान लो जो सप्लाई चेन है उसका हिस्सा बनना, एक तरीके से ग्लोबल जो सप्लाई चेन है उसके alternative, viable global supply chain alternative की जो है वो डेवलप करना। जैसे मान लो सप्लाई चेन क्यों जरूरी है, जैसे मान लो कि चाइना है, अब चाइना एक चीज़ फॉलो करता है जिसे कहते हैं वेपनाइजेशन ऑफ सप्लाई चेन। मतलब उसको ये कि अगर उसकी बात नहीं मानो तो कह देगा कि हम नहीं आपको ये देंगे, जिसे बोलते हैं वेपनाइजेशन ऑफ सप्लाई चेन कि मतलब अपने इंटरेस्ट को इस्टेब्लिश करने के लिए वो सामने वाले देश को ब्लैकमेल करेगा कि देखो तुम्हें ये चाहिए तो इसके अगर ये नहीं दोगे तो इससे फिर क्या है कि जो है हम आपको जो हम आपको सप्लाई कर रहे हैं उसको हम रोक देंगे अगर आपने हमारी ये बात नहीं मानी। तो भारत काफ़ी सारी चीज़ों में जैसे दवाइयाँ हैं उसमें एपीआई यूज़ होता है तो उसके लिए चाइना पे निर्भर है, मतलब चाइना पे काफ़ी अधिक निर्भरता है और देशों की भी है। तो वेपनाइजेशन की वजह से कहा गया कि अल्टरनेटिव सप्लाई चेन हमें डेवलप करनी है, और अगर अल्टरनेटिव सप्लाई चेन डेवलप करनी है तो इसमें और जो ग्लोबल सप्लाई चेन है उस पर इंटीग्रेशन और वो बहुत ज़रूरी बन जाता है। अब इस बार मेंस में भी ये प्रश्न आपका आया था, मैंने पहले भी डिस्कस आपसे कर रखा है, तो ये इसका भी हिस्सा हमें बनना पड़ेगा। फिर उसके बाद जो मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटिटिवनेस डेवलप करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे इंडिया में जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उस पर कॉम्पिटिटिवनेस का होना कि अच्छा स्टैंडर्ड की चीज़ें मैन्युफैक्चर हो और कॉस्ट भी कम हो, टाइमली हो, ये सब चीज़ें हैं। आईएमईसी का जो सेक्रेटेरिएट है वो भी आपका एसेंशियल है for organising the structure and operation of the initiative. तो आईएमईसी का जो सेक्रेटेरिएट है वो भी डेवलप करना है, रिसर्च और अवेयरनेस लेकर आना, cross border trade process benefits की बात किया जाए तो मतलब अलग अलग देश भी ज्वाइन करें और क्या चैलेंजेस हैं उस पर प्रॉपर रिसर्च डेवलपमेंट हो, ऐसा इस डायरेक्शन में भी काम करना है, ठीक है। तो देखो बहुत अच्छे तरीके से नोट्स हैं आपके लिए, आप अगर इतना पढ़ लो that is more than sufficient. आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं क्योंकि इतने शॉर्ट्स, इससे ज़्यादा शॉर्ट आप नहीं बना सकते हैं। मैंने प्रयास किया यूट्यूब के माध्यम से, मैं आपको अभी फ़िलहाल के लिए कुछ समय तक जो आंसर राइटिंग है वो चलेगी, तो आप लोग प्लीज़ टाइम लगा के देखना। जैसे कल का जो क्वेश्चन था वो मैंने carbon market without environment integrity will not be effective examine करना, ये आपको मैंने क्वेश्चन दिया था और इसको कैसे लिखना और क्या टेक्निक्स आंसर राइटिंग का यूट्यूब में डाला हुआ है। तो जब आप AAKLAN प्लस का हिस्सा बनो तो आप थोड़ा तैयार रहो और अपना आंसर अपलोड करो। तो ये मैं लेक्चर सीरीज़ चलाऊंगा, लगभग पंद्रह बीस लेक्चर्स रहेंगे इस सीरीज़ के अंदर, तो आप प्लीज़ समय निकाल कर इसको देख लें। आप पच्चीस की तैयारी कर रहे हैं तो एटलीस्ट कुछ आंसर लिखें और अपलोड करें AAKLAN प्लस के अंदर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और इस पर फिफ्टी परसेंट ऑफ भी चल रहा है। और साथ में छब्बीस की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो सेशंस में टेक्निक्स लिखने की बताई जा रही है उनको देखते जाएँ और आपका आंसर पूरा इवेलुएशन जो है वो आपका आ, किया जाएगा इस कोर्स के माध्यम से, ठीक है। तो ये ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। तो मैंने आपको बता जो स्टार्टिंग में भी हाईलाइट इस चीज़ के बारे में कर रखा था। तो ये जो I S mains test answer writing और टेस्ट सीरीज़ AAKLAN प्लस वन ईयर बहुत अच्छा पैकेज है। वन ईयर में आपका दो सौ आंसर इवेलुएशन होंगे, दो सौ का मतलब मानो बीस मॉक टेस्ट हो गए, पाँच वन टू वन सेशन है, आप स्लॉट बुक करोगे और मुझसे इंटरेक्ट कर सकते हो। जो लोग आ, है ना ऑलरेडी बुक कर चुके हैं, मतलब ज्वाइन कर चुके हैं, वो अपनी स्लॉट बुक कर सकते हैं और मुझसे डायरेक्ट इंटरेक्शन कर सकते हैं। मिनिमम वन आवर का इंटरेक्शन होगा। इस नंबर पर आपको मैसेज करना है। और, और भी कोई क्वेरी है तो यहाँ पे Saurabh Pandey आ, ये मेल भी आप कर सकते हो, ठीक है, Saurabh Pandey two thousand nine at the rate Gmail dot com, ठीक है, जी मेल डॉट कॉम, इस पर आप मेल कर सकते हो। कोई भी क्वेरी है तो इस पर मेल कर सकते हैं।
इंग्लिश और हिंदी दोनों में चीज़ें आप अपना इवेलुएशन आपका हो जाएगा, आप भेज सकते हो। फिर बाकी आप थ्री मंथ्स और सिक्स मंथ के लिए भी ज्वाइन कर सकते हो। इसमें प्रॉपर रहेगा कि जैसे क्वेश्चन अपलोड होगा और फिर आप अपना आंसर अपलोड कर सकते हैं। टाइम बाउंड मैनर में आपको चीज़ें करनी है। अगर आप लिख लेते हो ना इतने सारे आंसर्स और प्रॉपर इवेल्युएशन होगा तो that will help you lot. सारे आंसर्स मेरे द्वारा ही इवेल्युएट होंगे, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। सब सारे, कोई भी मिस नहीं होगा, ये भी आपको याद रखना है, सारे इवेल्युएशन होंगे। और ए, अभी फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है तो आप इस चीज़ का बेनिफिट उठा के अपने डिसीजन मेकिंग ज़रूर से ज़रूर करें, ठीक है। और कोई क्वेरी है तो आप मैसेज कर सकते हैं, नंबर मैंने आपको बता दिया। बाकी ऐसे का कोर्स भी है और, और भी जो एथिक्स वाले कोर्स है इस पर दो तीन लेक्चर ही बचे, बाकी मैंने कंप्लीट कर लिया है। cyber security course है और भी कोर्सेस आप अपने हिसाब से ज्वाइन कर सकते हैं, ऑल कोर्सेज पे क्लिक करके, और है ना ये वेबसाइट आपको जो दे रखी है उस ऑल कोर्सेज पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आई होप ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, ये आपका क्वेश्चन है। और साथ में जो अलग से Telegram Channel है वो भी आप लोग फॉलो करो। तो Telegram Channel पे आपको, आपको इस सेशन का पीडीएफ जो है वो अवेलेबल रहेगा। तो ये Telegram Channel है the Hindu analysis by Saurabh sir for UPSC, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है दे रखा है। ये क्वेश्चन है, आप देख सकते हो। आईएमएसी का सफल कारण और कई कारकों पर निर्भर करता है, इस पर आपको चर्चा करनी है। ये सारी चीज़ें मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। आप लोग लिखते रहो, इवेल्युएशन मैटर करता है इसलिए जो है आ, किया जा रहा है। अगर आपके पास आईपैड या आईफोन हो तो ये स्टेप आप लोग फॉलो कर लेना, इससे भी आप क्लासेस एक्सेस कर सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट सेशन में। Thank you everyone, thank you.